सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब परिवार MRS Study में। तो डियर, यहां पे मैं बात करने वाला हूं government polytechnic लखीसराय, है ना, इसके तरफ से एक नई रिक्रूटमेंट नोटिस जो है जारी किया गया है। तो क्या रिक्रूटमेंट नोटिस जारी किया गया है उसके बारे में हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर वेबसाइट पे आप अभी आप अगर विजिट करेंगे तो वेबसाइट पे अभी अपडेट नहीं दिया गया है। हो सकता है कि आज शाम तक या कल तक जो है आपको वेबसाइट पे अपडेट कर दिया जाए। तो ये न्यूज़पेपर के आर्टिकल से मैं जो है इसको लेकर आया हूँ और आप इस कॉलेज के बारे में देख सकते हो और किस ब्रांच में क्या रिक्रूटमेंट निकाला गया है वो सारी चीज़ें आपको मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ, ठीक है। इससे पहले आप यहाँ पे और भी नोटिस के लिए यहाँ पे आप विजिट कर सकते हो, बट यहाँ पे अभी जो है नहीं दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे तो नहीं दिया गया है। यहाँ पे लास्टली जो नोटिस है वो है आपका रिगार्डिंग रजिस्ट्रेशन, है ना, लेकिन अभी जॉब रिक्रूटमेंट्स के लिए नहीं दिया गया है। तो चलिए मैं न्यूज़पेपर से वो आर्टिकल लेकर आया हूँ, तो चलिए पहले उस आर्टिकल को देख लेते हैं। तो ये जो न्यूज़ आर्टिकल है ये मैंने दैनिक भास्कर से लिया है, तो आप दैनिक भास्कर पेपर जो है पढ़ सकते हो रेफरेंस के लिए। और ये पूरा का पूरा क्रेडिट दैनिक भास्कर को ही जाता है क्योंकि वेबसाइट पर अभी अपडेट नहीं किया गया तब तक। यहाँ पे प्राचार्य कार्यालय राजकीय पॉलिटेक्निक लखीसराय, विज्ञापन नंबर एक 2023 का, बिहार में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग पटना बिहार सरकार के नियंत्रणाधीन राजकीय पॉलिटेक्निक लखीसराय के विभिन्न संकायों में गेस्ट लैब असिस्टेंट, है ना, या लैब सहायक के लिए मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल में और इंस्ट्रक्टर के लिए काष्ठ कला और बिल्डिंग के लिए यहाँ पे जो है Guest Faculty को इनवाइट किया गया है। छात्र हित की में आवश्यकता के अनुसार कार्य लेने के लिए कार्यानुमति आदेश निर्गत करने हेतु जो है निवेदित किए गए हैं। और इसका जो आ, वहित पत्र है उसका आवेदन जो है 10 फरवरी तक आप जो है कार्यालय में स्पीड पोस्ट कर सकते हैं या रजिस्टर्ड पोस्ट कर सकते हैं, यानी आपको फॉर्म भर के जमा करना होगा। फॉर्म कहाँ पे मिलेगा तो वेबसाइट पे मिलेगा, लेकिन अभी अपडेट नहीं किया गया है। जिसमें मैं इस वीडियोज़ को रिकॉर्ड कर रहा हूँ उसमें नहीं किया गया है। बट हाँ, आज है आपका 17 जनवरी, ठीक है, आज आपका है 17 जनवरी और आगे आप इसे देख पाएंगे। हो सकता है कि 18 जनवरी या उसके बाद अगर आप हमारी इस वीडियोज़ को देख रहे हैं तो मैं भी वेबसाइट पे फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म अपडेट कर दिया गया हो।
तो जैसे ही अपडेट किया जाएगा, खैर मैं बताऊंगा अपने तरफ से, बट आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको और भी अपडेट मैं कर सकूं, ठीक है। तो यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन है वो एज़ पर AICTE के अनुसार होना चाहिए। न्यूनतम जो है गेस्ट लैब सहायक के लिए न्यूनतम यानी Diploma और मशीनों का संचालन की दक्षता होनी चाहिए। मिनिमम मिनिमम Diploma डिग्री आपके पास होना चाहिए और ज़्यादा है तो अच्छी बात है। यहाँ पे गेस्ट इंस्ट्रक्टर के लिए मिनिमम ITI या CTI होना चाहिए। कारपेंट्री और बिल्डिंग में चयन प्रक्रिया होगा, शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। अभ्यर्थी को ईमेल के माध्यम से इंटरव्यू एवं डेमोस्ट्रेटिव क्लास के लिए जो है बताया जाएगा। जो भी आप एप्लीकेशन फॉर्म भर के जमा करेंगे उसके अनुसार आपको जो है बताया जाएगा। यहाँ पे गे, गेस्ट लैब असिस्टेंट के लिए यहाँ पे आपका मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल में पर क्लास आपको आठ सौ रुपया दिया जाएगा और मैक्सिमम जो पेमेंट है महीने का वो पच्चीस हज़ार और इंस्ट्रक्टर के लिए भी सेम कंडीशन है, पच्चीस हज़ार आपको दिया जाएगा पर क्लास आठ सौ रुपया। यहाँ पे बोला गया है कि यह कार्यानुमति बिल्कुल ही एक वैकल्पिक कार्यकारी व्यवस्था है जो बिना किसी पूर्व सूचना के समाप्त की जा सकती है। विभाग द्वारा नियमित संविदा पर नियुक्ति होने पर कार्यानुमति आदेश स्वतः समाप्त हो जाएंगे। इस कार्यानुमति के आधार पर सेवा स्थानीकरण, नियमितीकरण इत्यादि, मतलब यहाँ पे जो है बोला गया कि भाई अगर किसी का सिलेक्शन होता है रेगुलर बेसिस पे या कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जो कि गवर्नमेंट करवाएगी, सरकार करवाती है, तो आपका जो है आप भी एज ए कॉन्ट्रैक्ट ही हो, लेकिन आप गवर्नमेंट के थ्रू नहीं जा रहे हो, आप डायरेक्टली कॉलेज के थ्रू जा रहे हो। लेकिन अगर गवर्नमेंट देती है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे या रेगुलर बेसिस पे तो आप जो है वहाँ से हटना पड़ेगा आपको। तो ये चीज़ें हैं। और यहाँ पे आप ऑप्शनली आप यहाँ पे जो है चुने जाओगे, सफल होगे और अपना जो है जो भी डॉक्यूमेंट वगैरह है वो सारा चीज़ आपको जो है यहाँ पे चेक करवाना होगा कि हाँ आप जो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं आपके वो वैलिड हैं। अगर कोई डाउट्स रहता है, कोई कन्फ्यूज़न रहता है तो आप हमें comment कीजिए। अपने एक्सपीरियंस के अनुसार आपको मैं बताने की पूरी कोशिश करूंगा। और मेरे पास कई सारे वैसे अभ्यर्थियों का फ़ोन भी आता है कि सर आपने जो वीडियोस बनाया था उसके कारण से जो है मुझे यहाँ पे as a guest faculty के तौर पे मुझे जो है चुना गया है। बहुत सारे लोगों का मेरे पास कॉल आता है। तो आप भी अपना जाइए, और सिलेक्शन लीजिए। और अगर आप अपनी बातों को, अपनी विचारों को, अपनी एक्सपीरियंस को हमारे साथ शेयर करना चाहेंगे तो आपके पास हमारा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, उस कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट कीजिए और आप हमें बताइए। बिल्कुल आपकी एक्सपीरियंस को अपने ऑडियंस के साथ मैं पूरी तरीके से शेयर करने की कोशिश करूँगा। Thank you so much.